नमस्कार मैं संदीप सेनी आपका स्वागत करता हूं संचे परिवार वै आराध्या आरेएस अकेडमी दोन्यों के सयुक्त तत्वा धान में कोराना वाइरस को मात देने के लिए ओनलाइन कक्षा आज से प्रारंब की गई है और हम आसा करते हैं हमारे विद्यार्थियों से हम नहीं कर रखा वो सब्सक्राइब करने बचाव ही अपना तरीका है बाहर निकलते समय सैनेटाइजर मास्क का प्रियोग करें भीडबार की जगह पर नहीं जाएं और कोरोना वाइरस के चक्र में जो बादित कक्षा हुई थी उनकी सकती पूर्ती को लेके संचे परिवार ही आपके लिए लेके आया है सबसे इंपोर्टेंट टोपिक तद्षम तद्व सब्दे बात करते हैं तद्षम सब्दों की किसकी बात करते हैं वई तद्षम सब्दों की तो सबसे पहले तो ये जानना जरूरी होता है तत्सम सब्द कहते किसे है क्या क्या जानना जरूरी होता है तत्सम सब्द कहते किसे है तो ध्यान रखना दोस्तो संस्कृत भासा के वे सब्द जिने हिंदी में मान लिया गया है तत्सम सब्द कहलाते है संस्कृत भासा के वे सब्दे जिने हिंडी में मान लिया गया है क्या कहलाते हैं तद्सम सब्द कहलाते हैं रेको यहां तक तो हमें किताबी भी बताती है और हम भी याद कर लेते हैं कि संस्कृत की जो सब्दों होते हैं वो कौन से सब्द कहलते हैं। तच्सम्सब्द कहलते हैं। लेकिन जब एक्जाम में कुंशनार पूसनार एक,"चरवि yolस कि को देहО् गी होता है। तो हमें पता नहीं होता मिहाध नहीं चलता कि ये तच्छमंध या। तद्वो है। इनकी को जानेंगे तो जानने से पूर्व तुर्व तच्म सब्दों का पहला नियम रहीं है, आज जी हाँ, कान कोले रखें अपने सरीब के सभी इंगों को, खौल के, दिल खौल के बैठ जाओ, आपके सामें मातर दो सेकेंड में सीखेंगे, कितनी सेकेंड में, दो सेकेंड में, पहला नियम आता है तत्सम सब्दों का कि तत्सम सब्दों में हमेश्या अनुस्वार का प्रियोग किया जाता है किसका प्रियोग किया जाता है अनुस्वार का प्रियोग किया जाता है तो ध्यानकना दोस्तों जिस भी सब्द पर अनुस्वार आ जाए वो कौन सा सब्द होग कौन सा सब्द होगा तत्सम सब्द होगा जैसे एक उधारण हमारे पास आया निरंतर है क्या उधारण आया निरंतर है अनुस्वा लगा हुआ है क्या बिलकुल लगा हुआ है दोस्तों दूसरा उधारण हमारे पास है व्यंजन क्या या व्यंजन यहाँ पर भी क्या लगा वापस से सुना यदि किसी भी सब्द पर अनुस्वार का प्रियोग हुआ हो वह सब्द हमेश्या तत्सम सब्द होता है कौन सा होता है तत्सम सब्द होता है दूसरा जो नियम आता है हमारा वो आता है यदि किसी भी सब्द का प्रारंब वे वर्ण से हो, कौन से वर्ण से हो, वे सब्द भी तत्सम सब्द होते हैं, कौन से सब्द होते हैं, यानि कि जिस सब्द का प्रारंब हिंदी वर्ण माला के वे वर्ण से हो, वे सब्द कौन से होते हैं, तत्सम सब्द होते हैं, जैसे एक ठीक है ना देखो वानर वर्स वर्सा अब यहां पर प्रारम किसे हो रहा है वैसे हो रहा है दूसरा व्यक्ति आया क्या आया व्यक्ति आया तो वे वर्ण जहां पर आ जाए वे सब्द भी तत्सम होते हैं वे सब्द भी क्या होते हैं तत्सम होते हैं अगला जो नियम आता है वो हमारे पास आता है, यदि किसी भी सब्द का प्रारम्ब हिंदी वर्ण माला के ये वर्ण से हो, कौन सा वर्ण दिख जाए, ये वर्ण दिख जाए, तो वहाँ भी तत्सम सब्द होते हैं, कौन से सब्द होते हैं, तत्सम सब्द होते हैं, जैसे एक उधान आया, ये सोधा क्याया या सोधा और एक आया यमुना क्याया यमुना या सोधा यमुना यानि देखो दारंबिक वर्ण क्या है ये और ये यदि प्रारंबिक वर्ण है तो कौन सा सब्द होगा तच्सम सब्द होगा कौन सा सब्द होगा तच्सम सब्द होगा समझ में आ गया नमबर तीसरा हमारा नियम आता है यदि किसी भी सब्द में संयुक्त वर्णों का प्रियोग हो कौन से वर्णों का प्रियोग हो क्याया पक्सी क्याया पक्सी ठीक है एक आया हमारे पास छत्रे क्याया छत्रे तो देखो और एक जैसे आया हमारे पास विज्ञान है क्याया विज्ञान है तो देखो छैत्रे और गे संयुक्त वर्णों का प्रियोग जहां भी आपको नजर आ जाए एक सबसे डुधान यहां से होता है सेका वो होता है अस्रू क्या होता है अस्रू तो सियुक्त वर्णों का प्रियोग हमेश्या तत्सम सब्दों में होता है कुछ से सब्दों में होता है तो तत्सम सब्दों में होता है अगला जो नियम आता है वो नियम ये कहता है यदि किसी भी होते हैं जैसे उधानाया हमारे पास से दुग्द क्या आया दुग्द देखो यहां पे गे कैसा है हलंत आदा है दुग्द आया अगनी आई क्या आई अगनी यहां पर भी देखो गे कैसा रहा है आदा तो हलंत वर्णों में हमेश्या कौन सा होगा तच्सम होते हैं कौन से हो गया हो किसका प्रियोग है अने का प्रियोग हमेशा तत्सम सब्दों में होता है कौन से सब्दों में तत्सम सब्दों में जैसे एक उधाना आया कौन क्या या कौन ठीक है ना कौन यहां पर देखो क्या रहा है अने आ रहा है क्या रहा है अने आ रहा है तो अने का प्रियोग कौन से सब्दों में होता है तत्सम सब्दों में होता है कौन से सब्दों में होता है तत्सम सब्दों में अगला आता है त्रे का प्रियोग यदि किसी भी सब्द के अंत में त्रे आ जाए सब्द में अंत में क्या जाए त्रे आ जाए तो वहां पर भी कौन से सब्दों होते ह तत्सम सब्द होते हैं जैसे एक उधान आता है निर्मात्रा क्या आता है निर्मात्रा अंत में क्या आया त्रे आया और त्रे जब आएगा तो कौन से सब्द होते हैं तत्सम सब्द होते हैं कौन से सब्द होते हैं तत्सम सब्द तो दोस्तो समझ में आ गए तत्सम सब्द न तो धानकडा संस्कत भासा के वे सब्द जिनका हिंदी में अनुवाद कर लिया यानि संस्कत के जो सब्द थे जब हमें आऊ सकता पड़ी तो हमने किसमें अनुवाद कर लिया हिंदी में अनुवाद कर लिया वे सब्द ही तद्बव सब्द कहलाते हैं कुणसे सब्द कहलाते हैं तद्भाव सब्द कहलाते हैं देखो तद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् किसमें होता है तदसमें तो ध्यानकना चंद्र बिंदू का प्रियोग कौन से सब्दों में होता है तदबाउ सब्दों में एक में अनुस्वार आएगा एक में चंद्र बिंदू आएगी जैसे इधर तो हमने बताया था इधर एक तो व्यंजन एक तो क्या बताया था आंक, आउन लगी हुएका चंद्रबिन्दू, दूसरा हमारे पास आया, चांद चांद, देखो आंक और चंद, दोनों पे चंद्रबिन्दू का प्रयोग हुआ है, और इधर क्या है, अनुस्वार का प्रयोग हुआ है, तो पहला समझ में आ गया, दोनों में नियम, एक में चंद्रबिंदू अनुश्वार तद्सम चंद्रबिंदू तद्बव दूसरा जो आता है वो आता है हमारे पास हमने कहा था कि वैवर्ण से प्रारम होने वाले सब्द कौन से होते हैं तद्सम तो धानक ना बैवर्ण से कौन से वर्ण से बै बैवर्ण से जो वर्ण प्रारम होंगे वो तदबव होंगे कौन से होंगे तदबव जैसे गधान आया वानर और एक आया वर्स और एक आया वर्सा ठीक है वानर वर्स औरे वर्सा तो वानर का तदबव बनता है बंदर क्या बनता है बंदर वर्स का बनता है बरस क्या बनता है बरस और वर्सा का बनता है बर् तो वेवर्ण से प्रारम होने वाले तद्सम और बेवर्ण से प्रारम होने वाले तद्भाव सब्द कहलाते हैं समझ में आ गया अगला नियम था हमारा कि यदि किसी भी सब्द का प्रारम येवर्ण से हो कौन से वर्ण से येवर्ण से तो वो कौन से होते हैं तद्सम जैसे यसोधा और क्या आयता यमुना यसोधा औरे यमुना तो ध्यान रखना दोस्तो ये वर्ण से प्रारम होगा तो तत्सम और यदि किसी सब्द का प्रारम हिंदी वर्ण माला के जैवर्ण से हो कौन से वर्ण से जैवर्ण से हो तो वे तद्भव होते हैं वे कौन से होते हैं त तो जैसे यसोधा का तद्वव बनता है जसोधा क्या बनता है जसोधा क्या बनता है जसोधा और यमुना का बनता है जमुना यमुना का क्या बनता है जमुना यहाँ पर समझ में आ रही है ना ये तद्शम जै तद्वव यसोधा और जसोधा यसोधा जैसे गुधारा जसुमत बाई मैया मोही दाओ बोत खिजायो मैया मोही कहे तू जसुमती तू तो मौल को लीनी तू जसुमती कबे जायो जसुमती और एक आता है यसुमत जसुमत औरे यसुमत तो येवन से प्रारम होने वाले तद्सम और जेवन से प्रारम होने वाले तद्बो सब्द कहला आते हैं समझ में आ गया अगला हमारे पास आया नियम था कि अने अने आएगा तो तत्सम और ने आएगा तो तद्वव अने का प्रियोग तत्सम में होता है और ने का प्रियोग तद्वव में होता है जैसे एक एक्जामपल आया कोने क्या आया था कोने ठीक है ना या कह सकते कोना या क्या कह सकते इसको कोना तो इधर क्या बनेगा कोना क्या बनेगा कोना कोना औरे कोन ठीक है ना तो अने तद्सम और ने तद्वो अने तद्सम और ने तद्वो दूसरा अगला देखो त्रे का प्रियोग हमेशा तद्सम सब्दों में होता है जब की तै का प्रियोग ह किसम होता है तदव सब्दों में जैसे कश पर यहां पर क्या बनता है निर्माता क्या बनता है निर्माता तो ते उरते इंड़ में एंड़ आध Response स्वस्त रहें, खुश रहें, खुशाल रहें